Aastha टीवी के यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और देखें संत महात्माओं के श्रीमुख से सुनाई गई कथाएं, प्रवचन, भजन और बेल आइकन दबाकर पाएं हमारे चैनल की ताजा अपडेट।
हम लोग बुराई की मार्केटिंग बहुत अच्छी करते हैं, हाँ, बड़े एक्सपर्ट हैं। भ्रामक सूचनाओं को ऐसे भेजते रहते हैं, पूछो मत। आज तो टेक्नोलॉजी के माध्यम बहुत हैं, पांच मिनट में भ्रामक मैसेजों को भेज दें। बुराई सुनने में, बुराई करने में रस बड़ा आता है, हाँ बड़ा रस आता है। और हम तो बताएं, हमें तो कोई नेगेटिव बात करे ना और कोई बुराई करे, विरोध हो तो अलग विषय है, लेकिन हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि पूर्ण तो यहाँ पर कोई नहीं है, सब में कोई ना कोई दोष है। पूर्ण तो है केवल परमात्मा पूर्ण है। अरे भैया तुम अपनी बात करो, जगत की तो छोड़ो। हाँ हाँ, इस जीवन में अपना ही कल्याण हो जाए। एक बात और, जिसको बुराई सुनने की, बुराई का रस लेने की आदत पड़ जाए ना, ये रस बड़ा बुरा है। शब्द ब्रह्म है, शब्द अक्षय है। हमारे किसी व्यवहार के व्यवहार को कोई क्षम किया भी जा सकता है, माफ किया भी जा सकता है, लेकिन हमारे द्वारा किसी के प्रति मर्यादित शब्द ना कहे गए हों, वो नहीं भूले जा सकते। इसलिए एक बात बिल्कुल स्मरण रखो कि मुख से किसी को कष्ट देने वाले, रुला देने वाले, व्यथित कर देने वाले, वेदना वेदना देने वाले शब्दों का उच्चारण ना हो, क्योंकि शब्द ब्रह्म है। रूठ जाते हैं अपने गलत इस्तेमाल होने पर, रूठ जाते हैं अपने गलत इस्तेमाल होने पर। देखा है हमने शब्दों को रूठते हुए। कभी कभी शब्द भी रूठते हैं, कोई उनका गलत उपयोग करे और शब्द भी राजी हो जाते हैं जब अपने आराध्य की आराधना के लिए उनको स्तुति का रूप दे दिया जाए। कैसी भी परिस्थिति आ जाए, लेकिन शब्द अच्छे हों। एक भाई हमको बोल रहा था कि सामने वाला कोई बार बार उकसाए तो, मैंने कहा यही तो बात है, सामने वाला कोई उकसा रहा हो, तुम तुम्हारे स्वभाव में रहो, तुम तुम्हारी गुरु परंपरा में रहो, अरे तुम तुम्हारे परिवार कुल गोत्र तुम उसे संभाल के रखो। कोई गलत बोलता है तो अपने परिवार अपने संस्कारों का दर्शन कराता है। कोई गलत बोलकर अपनी परवरिश दिखाए कि किन परिस्थितियों में मैं पैदा हुआ, तब तुम अच्छे शब्द बोलकर तुम अपने परिवार अपने संस्कार की पृष्ठभूमि को दिखाओ। हाँ, अपनी पृष्ठभूमि को।
इसलिए पुरुष हो चाहे कोई स्त्री हो। और मैं कथा में एक बार बाबा ये मैं एक अनुभव संसार में रहते रहते, और ये अनुभव यह है कि बहुत बार तो घर परिवार में जो लड़ाई झगड़े होते हैं ना, उसके पीछे कोई कारण नहीं होता, सिर्फ इतना कारण होता है शब्द की मर्यादा टूट जाती है। और व्यक्ति कितना भी क्षमा मांगे, फिर हाथ जोड़े, लेकिन द्रौपदी ने एक बार कुछ शब्द बोले थे, महाभारत हुई। कई बार हमारे शब्दों के कारण भी महाभारत हो जाती है। और कई बार ऐसा भी होता है कि परिस्थितियां महाभारत की तैयार हो रही हों, एक व्यक्ति समझदार निकल आए, स्थिति को उका दे, थोड़ा चुप रह जाए, थोड़ा मुस्कुरा जाए, यही तो मीरा का विष है, उसको पी जाए थोड़ा सा, तो महाभारत होने से भी बच जाती है। शब्द की मर्यादा, थोड़ा सा मौन, थोड़ा सा अपने आप को साध लेना। हम सामने वाले को बदल नहीं सकते, लेकिन स्वयं को बदल सकते हैं। क्रिया न बदल सके तो प्रतिक्रिया बदल दो। हाँ, थोड़ा स्मरण रहे।